नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, पदेन र यानी र का ही रूप है। जैसे यहाँ पे देखते होंगे आप, जैसे नागेंद्र, जितेंद्र, सुरेंद्र, यहाँ पे आप जो देखेंगे ये जो नीचे ऐसे लगा हुआ है, ये ये क्या है, इसको हम लोग कैसे समझेंगे? यदि आपको कोई बोलता है लिखने के लिए तो इसको किस प्रकार से लिख पाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से, वो मैं इस क्लास में आपको बताने वाला हूं। मैं खुद से आपसे लिखवा कर भी मैं चेक करूंगा कि आपको लिखने आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए, ये जो र है, ये ये दो तरीके से लिखा जाता है, एक ऐसे लिखा जाता है, एक ऐसे भी लिखा जाता है। देखिए, ऐसे भी लिखा जाता है। जैसे ट्रक, क्या है ट्रक, ऐसे ट्रक, ट्रक, ठीक है। ब्रेक, देखिए यहाँ पे ब्रेक, ब्रेक, तो इसको हम लोग पदेन र बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पदेन र। ये र का ही रूप है। अच्छा, इसका प्रोनाउंसिएशन करके आप देखिए, ब्रेक, ब्रे, ब में ब के बाद र का उच्चारण हो रहा है कि नहीं? ब्रे, ब्रे, र का उच्चारण हो रहा है, तो ब्रेक देख रहे हैं ना। और यह किसी भी अक्षर में, जिस भी अक्षर में ये लगता है, ये किसी भी अक्षर में नीचे लगता है। कहाँ लगता है? नीचे लगता है। जैसे देखिए यहाँ पे ब में भी कहाँ लगा? ऐसे नीचे लगा। ट में भी लगा, ऐसे नीचे लगा। अच्छा, इस प्रकार से कौन कौन से अक्षर में लगता है, कब हम लोग जानेंगे कि कहाँ पे इसको लगाएंगे? तो इसके लिए दोस्तों आपको याद रखनी है कि जो हम लोग ट ठ ड लिखते हैं ना, ट ठ ड ढ, ये ट से लेकर ढ तक वाले जो भी अक्षर हैं, इस सब में ये लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि ये आकार वाले अक्षर नहीं है। आकार वाले समझते हैं ना, जैसे हम लोग ये ब लिखे तो ब में ऐसे आकार हम लोग खींच रहे हैं, समझ रहे हैं, ब में, या ज लिखे तो ज में भी ऐसे हम लोग खींच रहे हैं, ठीक है। कोई भी ऐसा अक्षर आप लिख कर देखिए, जैसे क आप लिख रहे हैं तो क में भी एक पाई ऐसे खींच रहे हैं। तो जितने पाई वाले ये अक्षर होते हैं उसमें केवल एक ऐसे हम लोग दे देते हैं तो ये र लग जाता है। और बिना पाई वाला यानी जिसमें नीचे गोल हो, क्या हो, नीचे किसी तरह घुमाऊ हो, नीचे पाई नहीं हो, जैसे इसमें देख रहे हैं नीचे कोई पाई नहीं आया है, यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी देखिए, तो इस प्रकार के अक्षर जो भी आपको मिलेंगे उसमें ये र इस प्रकार से लगता है। तो आपके दिमाग में बहुत दिनों से ये चल रहा होगा कि सर ये ये जो हम लोग ये ट्रक, ड्राइवर, ट्रैक्टर, ये सब जो हम लोग लिखते हैं, आखिर ये क्या है, क्यों हम लोग ऐसे लिखते हैं? तो दोस्तों यही र का ही रूप है, इसी को हम लोग ऐसे भी लिखते हैं और ऐसे भी लिखते हैं। तो अब आप इस क्लास में समझ गए होंगे कि इसको कहाँ पे लिखा जाता है। तो इन्हीं सब अक्षरों में ऐसे लिखा जाता है।
जबकि बाकी सब में ऐसे लिखा जाता है जो कि दोनों सेम है, एक ही चीज है, अलग नहीं है। चलिए, तो ये रहा लिखने का तरीका। उच्चारण इसका कैसे होता है, जिस भी अक्षर में ये लगा रहता है उस अक्षर को पूरे वाइब्रेशन के साथ हम लोग उच्चारण करते हैं। जैसे क्रे के, क्रे क्रे, देखिए आपका जीभ जो है यहाँ पे वाइब्रेट करेगा, बोल कर दिए क्रे, ब्रे, प्रेम। कैसे प्रेम, देखिए प्रेम, ये जीभ पे अपना थोड़ा सा बोलकर खुद से देखिए क्या असर पड़ रहा है। जैसे प्रेम, ऐसे प्रेम, प्रेम। तो जब भी आपको कोई बोले लिखने के लिए इस टाइप के शब्द को, तो खुद से एक बार उच्चारण करके देखना है कि उसका उच्चारण कैसे हो रहा है, तब उसके बाद तुरंत समझ जाना है कि इसमें ये paden र की मात्रा यानी र की मात्रा लग, पदेन, देखिए पदेन, पद मीन्स होता है पैर, यानी जो नीचे लगे, इसका नाम है paden र, जो नीचे लगता है। और एक और मात्रा होता है रेफ की मात्रा, जो मैं इसके बाद वाले क्लास में उसको मैं पढ़ाऊंगा, वो भी र का ही रूप है। तो यहाँ पे paden र से रिलेटेड कुछ पहले हम लोग शब्दों को यहाँ पे देखते हैं, लिखना सीखते हैं, फिर मैं आपको समय दूंगा, बोलूंगा, आपको खुद लिखना है और यहाँ पे बोर्ड पर चेक करना है। तो ये सब शब्द आप समझ गए। थोड़ी सी बड़े बड़े शब्द जैसे ब्रेकफास्ट लिखा रहता है, ब्रेकफास्ट, तो वो कैसे लिखेंगे? ब्रेकफास्ट ऐसे देखिए, ब में क्या है, ये र की मात्रा दे दिए एकले तो ब्रे हो गया, क ऐसे ब्रेक, फा आधा शर्ट, ऐसे ब्रेकफास्ट, समझ रहे हैं ना। अच्छा, ये सब जो शब्द हम देखे देख रहे हैं हम लोग, इसको कैसे लिखा गया है, इसी में न भी दिख रहा है, ये भी दिख रहा है, ये कैसे है, थोड़ा सा इस पे फोकस हम लोग करते हैं। देखिए ये द है, इसमें ये क्या है, र है और आधा न है। अच्छा, ये इस टाइप के जो शब्द हैं, नाम है, उसको उच्चारण करके थोड़ा सा देखिए। उच्चारण जब कीजिएगा तो पहले न का उच्चारण होगा, फिर द का उच्चारण होगा, फिर र का उच्चारण होगा, तीनों का उच्चारण होगा। जिससे देखिए नागेन, नागेंद्र, देखिए बोल कर देखिए नागे न, फिर द, फिर र उच्चारण हो रहा है, ठीक है। इसको ऐसे भी लिख सकते थे, दूसरे तरीके से आप लिख सकते थे, नागे आधा न आधा द और र, ऐसे भी आप इसको लिख सकते हैं। यही तीनों मिलकर दोस्तों, शायद ये बात आप पहले नहीं जानते होंगे, यही तीनों मिलकर ये ये संयुक्त अक्षर का निर्माण कर रहा है। यही तीनों मिलकर, इसमें आधा न है, आधा द है और फिर पूरा र है। जब इंग्लिश इसका लिखते हैं ना दोस्तों, वहां पे क्लियर होता है। इसका इंग्लिश होता है एन डी आर ए। देखिए पहले एन लिखा गया है, फिर डी लिखा गया है, फिर आर ए लगता है, ऐसे नागेंद्र। तो आप देखते होंगे कहीं पे नाम लिखा हो रहता है इंग्लिश में तो उसको नागेंद्रा, सुरेंद्रा, जितेंद्रा ऐसे लिखा रहता है। तो आप कंफ्यूज रहते सर लास्ट में एक क्यों लगा है। इसको हिंदी में हम लोग पढ़ेंगे तो नागेंद्रा पढ़ेंगे, जबकि हम लोग नागेंद्र पढ़ते हैं। अच्छा, उच्चारण करके देखिए, नागेंद्र, र का उच्चारण पूरा होता है, ठीक है ना, लेकिन इसीलिए मतलब इंग्लिश जो है वो तो उच्चारण पकड़ लेता है, तो इसीलिए यहाँ पे ए लगता है। ये सब इंग्लिश की क्लास में मैं बताया हूँ, फिर इधर जो सीरीज चला रहा हूँ उसमें भी मैं बताऊँगा। इंग्लिश का भी रेगुलर आप क्लास देखिए। तो जैसे ये समझ गए कि ये आधा न आधा द ये इस टाइप से ये है, ठीक है। तो नागेंद्र, जितेंद्र, सुरेंद्र, आपको कोई भी बोले जैसे ही लिखने के लिए तो आपके ध्यान में ये चीज आना चाहिए कि यही वाला संयुक्त अक्षरवा यहाँ पे लगेगा इसमें, ठीक है। अच्छा, प्रेमचंद्र यदि लिखा है प्रेमचंद्र, क्या प्रेम, तो देखिए प में क्या है, ये र दे देंगे एक लिए प्रेम, प्रेम, चंद्र तो चंद्र तो च, अच्छा न द र ऐसे यही वाला लगेगा, प्रेमचंद्र, इस टाइप से आप लिखेंगे। प्रेमचंद भी होता है, प्रेमचंद्र भी, तो दोनों अलग अलग नाम है, तो प्रेमचंद्र आप ऐसे लिखेंगे, ठीक है। अच्छा ड्राइवर, आपको कोई बोले लिखने के लिए ड्राइवर कैसे लिखेंगे, ड्राई, देखिए ड्राई, तो ड मैं बताऊँ ना कि ये ड है तो इसमें ये वाला र ऐसे लगेगा, ड्रा ई, ड्राइवर ऐसे, ड्राइवर, ठीक है। ट्रांसफर, कोई आपसे बोले लिखने के लिए ट्रांसफर कैसे लिखेंगे, ट्रा, ट्रा, देखिए तो ट्रांसफर कैसे लिखाएगा, ये ट में ही ऐसे लगेगा, आकार दे देंगे तो ट्रा ऊपर बिंदु, तो ट्रांस ऐसे ट्रांसफर। अच्छा इसको ऐसे भी लिख सकते थे, ऐसे भी लिख सकते ट्रा आधा नौ और स ऐसे ट्रांसफर, दोनों तरीका से आप लिख सकते थे। देखिए दोस्तों, तो ये इस प्रकार से आप लिख पाएंगे। तो चलिए मैं बोलता हूँ कुछ शब्दों को आपको लिखना है, फिर मैं यहाँ पे लिखूंगा, आपको मिलाना है कि जो आप सीखे हैं ये आप लिख पा रहे हैं कि नहीं। देखने से तो आपको ऐसा लगता होगा कि मैं सीख गया, मुझे ये सब चीज़ आ गया, लेकिन थोड़े दिन बाद, एक दो दिन बाद या कुछ घंटों बाद आप ये भूल जाएंगे कि क्या कैसे सर बताए थे। जब तक इसको खुद से लिखिएगा नहीं, प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा, तब तब तक आपको नहीं आने वाला है। चलिए पहला शब्द आप लिखेंगे दोस्तों चक्र। क्या लिखेंगे, चक्र। पहला शब्द लिखिए चक्र, और मैं बोर्ड पर लिख रहा हूं, आपको मिलाना है कितना सही हो रहा है कितना गलत हो रहा है, ठीक है। चलिए चक्र देखिए यहाँ पे च और क में ऐसे, ठीक है, चक्र, ठीक है, चक्र हो गया। चलिए उसके बाद लिखिए प्रेत, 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 तो प में ऐसे पदेन र एकले और त ऐसे प्रेत, ठीक है। प्राण, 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 प्राण कैसे लिखेंगे? देखिए यहाँ पे प्राण ऐसे प्राण, ठीक है, प्राण। उसके बाद लिखिए चंद्रमा, चंद्रमा, च, ठीक है, चंद्रमा लिखिए, मैं बता रहा हूँ कैसे लिखाएगा चंद्रमा। यहाँ पे देखिए च, अच्छा न का उच्चारण काफी तेजी से हो रहा है, यानी आधा होगा, तो यहाँ पे बिंदी भी लग सकता है। चंद्र, द्रमा, ऐसे चंद्रमा, ठीक है। प्रयास, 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 देखिए प्रयास ऐसे प्रयास लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद लिखिए समुद्र, समुद्र नहीं समुद्र, समुद्र लिखेंगे। समुद्र कैसे लिखा गया? देखिए स मु और द में ऐसे र, समुद्र, ठीक है। उसके बाद लिखिए ट्रैक्टर, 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 तो ट में कौन सा र लगेगा, कैसे लगेगा? देखिए यहाँ पे ये वाला, ठीक है, ट्रैक आधा क है क्योंकि क का उच्चारण तेजी से हो रहा है तो आधा क है, फिर ट और र, ऐसे ट्रैक्टर, ठीक है। चलिए इसके बाद आप लिखेंगे राष्ट्रीय, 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 तो राष्ट्रीय कैसे लिखेंगे? यहाँ पे मिलाइए रा, ये वाला देखिए श, ऐसे ट में से देखिए ऐसे राष्ट्रीय लिखाएगा, ठीक है, राष्ट्रीय। अंग्रेजी, अंग्रेजी लिखेंगे, अंग्रेजी, अंग्रेजी कैसे होगा? देखिए अंग्रेजी, ग में ये, ये पदेन रहेगा, ठीक है, अंग्रेजी इस टाइप से, ठीक है। चलिए उसके बाद लिखेंगे आप ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream जो आजकल गर्मी के दिनों में अधिकांश बच्चे खाते हैं, लोग खाते हैं, वही आइसक्रीम। तो कैसे आई स आइस क्री, देखिए क में ये पदेन रह रहेगा, ऐसे आइसक्रीम, ठीक है। उसके बाद लिखे प्रतिदिन, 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 तो प्रतिदिन यहाँ पे मिलाएंगे प्रति, प्रतिदिन, ऐसे प्रतिदिन, ठीक है, प्रतिदिन। शुक्रवार, शुक्रवार, शुक्रवार कैसे लिखेंगे शुक्रवार? यहाँ पे देखिए शुक्र, शुक्रवार, ऐसे शुक्रवार।
उसके बाद लिखेंगे प्रशंसा, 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 प्रशंसा। कैसे लिखेंगे यहाँ पे देखिए, प्रशंसा, ऐसे प्रशंसा, ठीक है। उसके बाद देखिए dresser, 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 dresser मिलाएंगे यहाँ पे, ड्रेसर, ड्रेसर। चलिए इसके बाद लिखेंगे प्रतीक्षालय, प्रतीक्षालय, प्रतीक्षालय मिलाएंगे यहाँ पे। प्रतीक्षालय कैसे होगा, देखिए प्र, प में क्या है, पदेन्द्र प्र तीक्षा, ऐसे तीक्षालय, प्रतीक्षालय, ठीक है। और केवल प्रतीक्षा लिखना रहता तो प्रतीक्षा ऐसे होगा, ठीक है। तो दोनों में अंतर होता है। चलिए एक दो और शब्द लिख लीजिए, मुझे विश्वास है कि आपको समझ में आ गया होगा, आप सही लिख भी रहे होंगे, लेकिन प्रैक्टिस आप यदि शुरू से लास्ट तक कर लेते हैं तो आपके दिमाग में रहेगा। प्रतिष्ठा, क्या लिखेंगे, प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठा, ऐसे प्रति, ये वाला श रहेगा और ऐसे ठा, प्रतिष्ठा या प्रतिष्ठान रहता तो इसी में ना मिला देते। तो कैसा भी शब्द यदि मिलता है तो इसी तरीके से आपको लिखना है। तो दोस्तों यह क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा। हाँ दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपको मैथ भी बहुत अच्छा से आए तो मैथ का एक मैं नया चैनल खोला हूँ जिसका नाम है ऑनलाइन मैथ्स अड्डा, ऑनलाइन मैथ्स अड्डा। उस चैनल को भी सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए और वहाँ भी आपको एक भी पैसा नहीं लगेगा, बिल्कुल फ्री में जो जनरल मैथ होता है, हम लोग को डेली लाइफ में जो यूज में आने वाला मैथ है वो सभी वहाँ पे आपको मिलेगा, तो वहाँ से आप फ्री में मैथ पढ़ सकते हैं। चलिए दोस्तों आज क्लास यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।